हमने शैतान के बारे में अध्ययन किया और समझा कि वो कौन है। अब हम अध्ययन करेंगे दुष्ट आत्माओं के बारे में। ये दुष्ट आत्माएँ कौन है? कुछ लोगों का मानना है कि दुष्ट आत्माएँ मरे हुए मनुष्यों की आत्माएँ हैं, ऐसे मनुष्यों की जो समय से पहले या किसी त्रासदी वश मर जाते हैं। लेकिन बाइबल इस बात को सिखाता है कि दुष्ट आत्माएँ मनुष्यों की आत्मा नहीं है, क्योंकि मनुष्य के लिए एक बार मरना उसके पश्चात न्याय नियुक्त है। तो ये दुष्ट आत्माएँ कौन है? दुष्ट आत्माओं के लिए इस्तेमाल किया गया यूनानी शब्द डायमोन या डायमोनियन का अर्थ है गिरी हुई आत्माएँ। और बाइबल हमें बताती है कि जब शैतान गिरा तो उसके साथ दुष्ट, कुछ दुष्ट आत्माओं ने भी बलवा किया और वे उस विरोध के कारण से स्वर्ग से गिरा दिए गए। दूसरा पतरस दूसरा अध्याय उसका चौथा पद में लिखा गया है कि जिन स्वर्गदूतों ने पाप किया उन्हें परमेश्वर ने नहीं छोड़ा, बल्कि उन्हें अंधेरे कुंडों में डाल दिया। लेकिन कुछ दुष्ट नरक दूतों को, शैतानी शक्तियों को आज हम पृथ्वी पर भी देखते हैं, जिसका अर्थ है कि दो प्रकार के समूह में हम इन गिरे हुए आत्माओं को बांट सकते हैं। एक वे जो परमेश्वर के लोगों का विरोध करते हैं और वे पृथ्वी पर पाए जाते हैं, शैतान के साथ, लूसीफर के साथ वे पृथ्वी पर अपना काम कर रहे हैं। जिस प्रकार से लिखा गया है कि स्वर्गदूत शैतान का भी अपना एक सिंहासन है और उसकी भी प्रधानताएँ हैं, उसके भी प्रभुताएँ हैं, उसके भी दुष्ट आत्माएँ अधीन है, उसके साथ पृथ्वी पर वे तहस नहस फैलाते हैं और विनाश को फैलाते हैं। सो कुछ आत्माएँ मनुष्य मनुष्यों को नाश करने के लिए पृथ्वी पर मंडरा रही है, लेकिन कुछ आत्माएँ, जिस प्रकार हमने दूसरा पतरस दूसरा अध्याय चौथा पद और यहूदा एक अध्याय छह पद में देखा, उन्हें परमेश्वर ने अंधेरे कुंडों में, बंधन में रखा है। सो दुष्ट आत्माएँ गिरी हुई आत्माएँ हैं, कुछ जो मनुष्यों के विरोध में काम कर रही है और कुछ जो आज सांकलों में बंधी हुई है। दुष्ट आत्माएँ बड़े ज्ञानवान और तेज हैं, चतुर होते हैं। मरकुस पहला अध्याय चौबीसवां पद में वे चिल्लाकर यीशु नासरी से कहते हैं, हे यीशु नासरी, हमें तुझसे क्या काम? क्या तू हमें नाश करने आया है? मैं तुझे जान, जानता हूं तू कौन है, परमेश्वर का पवित्र जन। शैतान यीशु मसीह के बारे में बातें कर रहा है और शैतान यीशु मसीह से प्रश्न कर रहा है, शैतान कौन? इस व्यक्ति के अंदर दुष्ट आत्माओं का एक सेना था, पाँच हज़ार दुष्ट आत्माएँ उसके भीतर में थी और ये सब एक आवाज़ में मिलकर बात कर रहे उनका कोई अगुआ होगा जो बात कर रहा था, लेकिन एक आवाज़ में उस व्यक्ति के द्वारा वे बात कर रहे थे। बड़े चालाक हैं। मत्ती आठ का उनतीस में हम देखते हैं कि वे अपना अंत जानते हैं। वे कहने लगे, हे परमेश्वर का पुत्र, हमारा तुझसे क्या काम? क्या तू समय से पहले हमें दुख देने आ गया है? वे जानते हैं कि उनका अंत क्या है। इसलिए जब शैतान आपको बताता है कि तुम आपका आपका भविष्य अंधकार है या आपको, आपका वर्तमान अंधकार है, तो आप शैतान से कहें, मैं तो तेरा अंत जानता हूँ। और शैतान भी अपना अंत जानता है। हम मसीह में नई सृष्टि है, हम इस बात पर विश्वास करें और शैतान के उस, उस ग्लानि में, उस दोष में नहीं आ जाएँ। बाइबल ये भी सिखाती है कि दुष्टात्माओं की शिक्षाएँ भी है। दुष्टात्माओं का की शिक्षाएँ सारी पृथ्वी पर फैल रही है। और पहला तिमोथी चौथा अध्याय उसका पहला पद में लिखा गया, परंतु आत्मा स्पष्टता से कहता है कि आने वाले समयों में कितने लोग भरमाने वाली आत्माओं और दुष्ट आत्माओं की शिक्षाओं पर मन लगाकर विश्वास से बहक जाएँगे। और किस प्रकार की ये शिक्षाएँ? ये उन झूठे मनुष्यों के कपट के कारण होगा जिनका विवेक मानो जलते हुए लोहे से दागा गया है, जो ब्याह करने से रोकेंगे और भोजन की कुछ वस्तुओं से परे रहने की आज्ञा देंगे। देखिए, कई प्रकार की झूठी शिक्षाएँ शैतानिक आत्माएँ फैलाती हैं जो, जो जीवन से, उद्धार से, मानवीय अनुभव से परे बातें हैं और उनके विरोध की बातें हैं, जो मनुष्य को शैतानिक बातों और विद्याओं के अधीन करने की कोशिश करती है। टोना, जादू, मूर्ति पूजा और संसार के विरुद्ध के बारे के विषय में गलत शिक्षाएँ, पुनर्जन्म इत्यादि शिक्षाएँ, दुष्ट आत्माओं की शिक्षाएँ और इन्हें शैतानिक शक्तियाँ प्रमाणित करने की कोशिश भी करती है। इस कारण से आप देखेंगे कि इन झूठी शिक्षाओं के बड़े प्रमाण भी हमें दिखाई देते हैं, लेकिन ये प्रमाण सब झूठे हैं। सो, हम जानते हैं कि ये दुष्ट आत्माएँ कौन है और क्या कर रहे हैं। बाइबल में इनके अलग-अलग चित्र दिए गए हैं। प्रकाशित वाक्य अठारहवां अध्याय उसका एक से दो पद में हम देखते हैं कि ये घृणित, अशुद्ध और घृणित पक्षियों के समान है। प्रकाशित वाक्य सोलह का तेरह से चौदह पद में हम देखते हैं कि ये अंधकार में बैठे गंदे और मैले और अशुद्ध मेंढकों के समान है। प्रकाशित वाक्य नौ का दो और तीन, सात से दस में हम इन्हें टिड्डी और बिच्छुओं के समान देखते हैं जो मनुष्यों को सताते हैं। लूका तीन का सात में हम देखते हैं कि सर्प, सर्पों के समान है जो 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 परमेश्वर के क्रोध से भागने की कोशिश करते हैं। जब धूप पड़ता है तो भागने की कोशिश करते हैं, जब गर्मी पड़ती है तो भागने की कोशिश करते हैं, जब बारिश होता है तो भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन परमेश्वर से बचकर नहीं जाएँगे। ये संपूर्ण रीति से नैतिक रूप में अशुद्ध और क्रूर और दुष्ट है। ये दुष्ट आत्माएँ, इसलिए इन्हें कहा गया कि दुष्ट और अशुद्ध आत्माएँ। इनका काम क्या है? इनका काम परमेश्वर की योजना पर बाधा लगाना। दानियल दस का दस से चौदह में देखते हैं कि ये दुष्ट आत्मा परमेश्वर के काम में बाधा रखने की कोशिश करती है। प्रकाशित वाक्य सोलह का तेरह से सोलह में आप देखते हैं कि अशुद्ध आत्माएँ परमेश्वर के योजना को विफल करने की कोशिश करती है, लेकिन नहीं कर पाएगी। फिर हम देखते हैं कि मत्ती नौ का तैंतीस में देखते हैं कि दुष्ट आत्मा बीमारी डालता है, एक व्यक्ति के अंदर घुस गया और उसे गूँगा बना दिया। ये दुष्ट आत्माएँ लोगों को बंधन में रखती है, बीमार के बंधन में रखती है। बीमारी कई बार शैतान दुष्ट आत्माओं के द्वारा मनुष्यों के शरीर में डाला जाता है। मैंने एक बार देखा कि एक दुष्ट आत्मा एक लड़की को इस प्रकार से बंधन में रख दिया कि उसके शरीर के अनेक अंगों से खून रक्त ऐसा ही बहने लगता था। लेकिन जब दुष्ट आत्मा निकाल दिया गया तो शरीर में कहीं भी किसी प्रकार का चोट नहीं दिखाई दिया। कहीं भी ऐसा जगह नहीं था जहां मानो जैसा कटा हुआ है और खून बह रहा है, ऐसा कहीं भी स्थान नहीं था। लेकिन शैतान देखिए किस प्रकार से बीमारी मनुष्यों के शरीर में डालता है। मरकुस पांच का तेरह में कई बार हम देखते हैं कि यह संभव भी है कि शैतान दुष्टात्माएँ जानवरों में, पशुओं के शरीर में प्रवेश कर जाएँ। पहला तिमोथी चार का एक में हम देखते हैं कि ये झूठी शिक्षाएँ फैलाती है। यशायाह चौदह, इज़ेकिएल अट्ठाईस, दानियल दस, प्रकाशित वाक्य सोलह का तेरह से चौदह में हम देखते हैं कि ये जाति जाति और देशों पर अपना प्रभाव डालते हैं। मत्ती नौ का बत्तीस से और मत्ती दस का अठारह, मरकुस छह का तेरह में देखते हैं कि जो विश्वास नहीं करते हैं, अविश्वासी ऐसे लोगों के शरीर को ये अपने कब्जे में ले लेते हैं। इसलिए कई लोग दुष्ट आत्मा ग्रसित होते हैं और प्रभु यीशु मसीह हमें सामर्थ्य देता है कि विश्वास करने वालों में ये चिन्ह होगा कि वे दुष्ट आत्माओं को निकालेंगे, यीशु के नाम से निकालेंगे। दुष्ट आत्माओं की भी कुछ सीमाएँ हैं, वे जो चाहे वैसे नहीं कर सकती हैं।
वे समय से सीमित है। दुष्ट आत्मा एक दुष्ट आत्मा हर जगह में सर्वोपस्थित नहीं हो सकता है, वो सीमित प्राणी है। मरकुस नौ का पच्चीस में हम देखते हैं कि यीशु मसीह ने एक अशुद्ध आत्मा को डांटा कि हे गूँगी और बहरी आत्मा, मैं तुझे आज्ञा देता हूँ, उसमें से निकल और उसमें फिर कभी प्रवेश ना कर। अर्थात वो जब चाहे कहीं भी चाहे प्रवेश नहीं कर सकता, निकल कर जा सकता है। और, और, और खाली जगह में लिखा गया है कि वो मंडराता भी है। लेकिन यदि वो वापस आकर देखे कि जिसमें से वो निकला है वो जगह बड़ा खाली है और परमेश्वर को इस व्यक्ति ने जगह नहीं दिया, तो लूका ग्यारह अध्याय चौबीस से छब्बीस पद में हम देखते हैं लिखा गया है कि वापस आकर सात और दुष्ट आत्माओं को लेकर आ जाता है। इसलिए बड़ा ही आवश्यक है कि दुष्ट आत्मा जीवन से निकलने के पश्चात तुरंत आप पवित्र आत्मा के बपतिस्मा को प्राप्त करें और पवित्र आत्मा से भर जाएँ, अपना मन फिराए, सबसे पहले प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करें, पापों से मन फिराए, पापों को छोड़ दें और फिर पवित्र आत्मा से भर जाएँ। भर जाएँगे पवित्र आत्मा से तो शैतान आपको छू नहीं पाएगा। पहला शमूएल सोलह का चौदह और दूसरा कुरिन्थियों बारह का सात में हम देखते हैं कि कई बार ये शैतानिक शक्तियां, दुष्टात्माएँ परमेश्वर के उद्देश्यों को ही पूरा कर देती है। वे सोचते हैं कि हम बर्बाद कर रहे हैं, लेकिन वे परमेश्वर के उद्देश्य को ही पूरा करने लगती हैं। उदाहरण के लिए यहूदा के शरीर में घुस गया शैतान, सोचा कि मैं यीशु मसीह को कुचल डालूँगा, लेकिन कुचला क्या, यीशु मसीह ने ही शैतान को कुचल डाला। परमेश्वर सर्व बुद्धिमान है। शैतान जैसा सोचता है वैसा कर नहीं पाएगा। उसके जो चाल है परमेश्वर के सम्मुख में कुछ भी नहीं है। परमेश्वर की का बुद्धि अपार है। इसलिए हम हमेशा निश्चित रहें कि वो हमारी जब अगुवाई करता है पिता, तब हम कभी भी, अब कभी भी पथभ्रष्ट नहीं हो सकेंगे। दुष्ट आत्माओं का गंतव्य और अंत शैतान के साथ नरक के आग में होगा, उस आग की झील में होगा। मत्ती 25 का 41 पद हमने देखा, शैतान और उसके दूतों के लिए ये आग का झील तैयार किया गया है। अब हम कुछ बातों को देखेंगे कि दुष्ट आत्माओं को निकालते समय हमें किन बातों पर ध्यान देना चाहिए। लेकिन इससे पहले प्रश्न उठता है, क्या विश्वासी दुष्ट आत्माओं से ग्रसित हो सकता है? नहीं, दुष्ट आत्माओं से एक विश्वासी ग्रसित नहीं हो सकता है, क्योंकि वे आत्मा के द्वारा चलाए जाते हैं। यदि पवित्र आत्मा से भरपूर है तो शैतान आपको हाथ नहीं लगा पाएगा। जिस प्रकार परमेश्वर का दास रेनहार्ड बोंके कहते हैं, यदि शैतान छूने की कोशिश भी करेगा उसके गंदे उंगलियाँ जल जाएगी।
यदि आप विश्वास से और परमेश्वर के अनुग्रह से गिर जाए, जिस प्रकार शाऊल गिर गया था, यहूदा इस्करियोती गिर गया था, तो दुष्ट आत्मा आपके जीवन पर हावी हो सकती है। इसलिए आवश्यक है कि हम परमेश्वर के अनुग्रह में बने रहें, उसके विश्वास में खड़े रहें और हम प्रभु यीशु मसीह के प्रेम में जड़ पकड़ते जाएँ, जड़ पकड़ते जाएँ, गहराई से जड़ पकड़ते जाएँ। फिर आपको किसी बात का डरने की आवश्यकता नहीं। आप अपने पिता के साथ रहेंगे, आप अपने क्षेत्र में, घर में, पिता के घर में रहेंगे तो आपको डरने की आवश्यकता नहीं। एक छोटी बच्ची से कहा गया, शैतान आकर तुम्हारे दरवाजे पर खटखटाए तो तुम क्या करोगी? उसने कहा, मैं यीशु मसीह को दरवाजा खोलने के लिए भेज दूँगी। सो, हमें डरने की कोई आवश्यकता नहीं। याकूब तीसरा अध्याय में लिखा गया है कि हमें शैतानिक बुद्धि और ज्ञान से अपने आप को सुरक्षित रखना है। हनन्यास और सफीरा ने नहीं किया था पांचवा अध्याय में, प्रेरितों के पांचवा अध्याय में, और शैतान के विचार को स्थान देकर उन्होंने पवित्र आत्मा से झूठ बोला, इस कारण से वे नाश हो गए। हम आत्मिक बातों में बलवंत हो जाए, दुष्ट आत्माओं की शिक्षा से भी बच कर रहे हैं। पहला तिमोथी चार का एक से पांच से इन झूठी शिक्षाओं से हम चौकस रहें, क्योंकि दुष्ट आत्मा झूठी शिक्षा के द्वारा मन को अपने अधीन में करता है और मन को अपने अधीन में करने के पश्चात वो हृदय को और हमें अपने अधीन में करने की कोशिश करता है। चौकस हो जाएँ, चौकस हो जाएँ, ढीले ढाले ना हो जाएँ। पहला पतरस पांच का आठ में लिखा हो, सचेत हो और जागते रहो, क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गरजने वाले सिंह के नाए इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ है। सचेत रहने का मतलब, जागते रहने का मतलब यह है कि हम हमेशा अपनी आँखें खोलकर रखें, सुस्त ना हो जाए। ये ना सोचे कि अरे मुझे कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि शैतान का मिशन है कि वो फाड़ खाएँ और हमें चौकस होना चाहिए, आवश्यक है। याकूब चार का सात, पहला पतरस पांच का नौ, शैतान का सामना करो और वो भागेगा। शैतान का सामना करो और वो भागेगा। कैसे सामना करेंगे? प्रकाशित वाक्य बारह का ग्यारह लिखा गया, यीशु मसीह के लहू और उसके वचन के द्वारा हम शैतान पर जय प्राप्त कर सकते हैं। यीशु मसीह ने भी मत्ती चार का चार में हम देखते हैं, शैतान पर परमेश्वर के वचन के द्वारा जय प्राप्त किया। मत्ती अट्ठाईस का बीस में परमेश्वर की प्रतिज्ञा पर ध्यान करें, यीशु मसीह हमारे साथ है। जो तुम में है, जो संसार में है, उससे वो बढ़कर है, पहला यूहन्ना में लिखा गया है। फिर अपने वचन, आपका क्रोध, भावनाएँ, कर्म और संबंधों पर गौर करें। यदि ये गड़बड़ है तो शैतान प्रवेश कर सकता है। इफिसियों चार का छब्बीस में लिखा, क्रोध तो करो पर पाप मत करो, सूर्य अस्त होने तक तुम्हारा क्रोध ना रहे। फिर अगले पद में लिखा गया सत्ताईस पद में कि शैतान को अवसर ना दो, शैतान को अवसर ना दो, शैतान को अवसर ना दो। दूसरा कुरिन्थियों दो का दस और ग्यारह में लिखा गया है कि हमें क्षमा की भावना रखना चाहिए, क्षमा की भावना रखना चाहिए। फिर बहुत ही महत्वपूर्ण, हम आत्मा से परिपूर्ण हो जाएँ। पवित्र आत्मा से यदि परिपूर्ण है तो शैतान हमें छू नहीं पाएगा। यहूदा एक का बीस से तेईस, आत्मा में बलवंत होते जाओ, पवित्र आत्मा में बलवंत हो जाओ, प्रार्थना करते हुए विश्वास, अति पवित्र विश्वास में उन्नति करते जाओ। इफिसियों छह का दस में प्रार्थना एक हथियार है जो शैतान के विरुद्ध में प्रबल हो जाता है। दुष्ट आत्माओं को निकालना, एक विश्वासी होने के नाते आपको दुष्ट आत्माओं को निकालने का अधिकार दिया गया। मत्ती दस का एक और आठ में यीशु मसीह कहता है, हर प्रकार की बीमारी और सब प्रकार की दुर्बलताओं को दूर करने के लिए और मुख्य रूप से पहली बात, उन्हें अशुद्ध आत्माओं पर प्रभु यीशु मसीह ने अधिकार दिया। मरकुस सोलह का सत्रह, जो विश्वास करेगा वो उसके जीवन में ये चिन्ह होंगे, वो मेरे नाम से दुष्ट आत्माओं को निकालेगा। ये सामर्थ आपका नहीं है, ये सामर्थ यीशु मसीह का है। और यीशु मसीह के सामर्थ में बने रहें, भरपूर रहें और दुष्ट आत्माएँ आपके सामने से भाग जाएँगे। मत्ती बारह का अट्ठाईस में मसीह परमेश्वर के आत्मा के द्वारा दुष्ट आत्माओं को निकालता था। हम भी परमेश्वर की आत्मा के द्वारा निकालें। कुछ लोग सोचते हैं कि दुष्ट आत्माओं को पीटने से, मारने से निकलेगा। नहीं, यीशु मसीह भी शैतान को अपने मुँह के वचन, अपने मुँह के फूक से, आत्मा से मारेगा। और यीशु मसीह ने कहा, यदि मैं दुष्ट आत्माओं को परमेश्वर की उंगली से निकालता हूँ, क्या है ये? परमेश्वर की आत्मा। परमेश्वर के आत्मा के सामर्थ्य। मत, प्रेरितों के कार्य दस का अड़तालीस, अड़तीस में लिखा गया है कि पवित्र आत्मा से अभिषेक होकर वो जो दुष्ट आत्मा शैतान के बंधन में पड़े हैं उनको उसने छुड़ाया। सो परमेश्वर के आत्मा से आप शैतान को निकाल सकते हैं। मरकुस नौ का उनतीस और याकूब चार के साथ में आप देखते हैं, हम देखते हैं कि हम शैतान का सामना कर सकते हैं यदि हम परमेश्वर के अधीन हैं, और कई बार प्रार्थना और उपवास के द्वारा हम आत्मिक रूप से बलवंत होते हैं। पहला कुरिन्थियों बारह का दस में लिखा गया है कि हमें प्रार्थना करना चाहिए कि परमेश्वर हमें आत्माओं का परख का वरदान दे, क्योंकि इस वरदान के द्वारा हम परख सकते हैं कि शैतानिक शक्ति किस प्रकार का है और क्या काम कर रहा है, और हम, हमें किस प्रकार से हम भेद कर सकते हैं कि कौन से परमेश्वर की ओर से है, कौन से मनुष्य की ओर से है और कौन सा दुष्ट आत्मा है, और दुष्ट आत्मा को निकालें। मरकुस एक का चौबीस में हम देखते हैं कि आ, शैतान कोशिश करता है प्रभु यीशु मसीह से बात करने, लेकिन यीशु मसीह उसे चुप कर देता है। क्यों? क्योंकि हमें दुष्ट आत्माओं से बात करने की कोई आवश्यकता नहीं। कई लोग दुष्ट आत्माओं के साथ बहुत वार्तालाप करने लगते हैं, लेकिन ये वाद विवाद वार्तालाप करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि दुष्ट आत्मा झूठे हैं और झूठे लोगों से बात करने की कोई, हम उनसे वाद विवाद करने के लिए नहीं बुलाया। यीशु मसीह ने नहीं कहा विश्वास करने वालों में यह चिन्ह होगा कि वे दुष्ट आत्माओं से वाद विवाद करेंगे। नहीं, उन्हें निकालें, उन्हें आज्ञा दे और निकल जाएगा। आपको आपको विश्वास करना है। यदि वो इस बात को दिखाने की कोशिश करते कि हम नहीं निकलेंगे तो वे झूठे हैं, वो कोशिश कर रहे हैं, वे ड्रामा कर रहे हैं। प्रेरित सोलह का अठारह में उन्हें यीशु मसीह के नाम से निकालें, यीशु मसीह के नाम से निकालें। पौलुस ने यीशु के नाम से दुष्ट आत्माओं को निकाला। वो चाहता है कि हम उसके नाम से दुष्ट आत्माओं, परमेश्वर चाहता है कि हम दुष्ट आत्माओं। कई बार आवश्यक ये भी पड़ जाता है कि दुष्ट आत्माओं को निकालते समय ध्यान दें, आँख बंद ना करें, क्योंकि आप प्रार्थना नहीं कर रहे हैं, आप आदेश दे रहे हैं। कई बार ये दुष्ट आत्माएँ बहुत ही हिंसात्मक हो जाती है। प्रेरित उन्नीस में हम देखते हैं दुष्ट आत्मा ने कुछ लोगों को फाड़ा, उनके कपड़ों को फाड़ दिया, उन्हें मार दिया। सो हमें चौकस होना चाहिए। कभी भी दुष्ट आत्मा को अनुमति ना दे कि आपके विश्वास को परमेश्वर से दूर करे या आपके विश्वास को कमजोर करे, आप विश्वास में और बलवंत हो जाए। जितना वो कोशिश करता है आपको दुर्बल करने के लिए, आप विश्वास में बलवंत हो जाए। परमेश्वर का वचन को कोट करें, उसको पढ़े और बताएँ कि आप परमेश्वर के वचन पर विश्वास करते हैं, उसके बातों पर विश्वास, उसके ड्रामे पर विश्वास नहीं करते हैं। और बड़ा ही महत्वपूर्ण, कई बार ऐसा होता है कि जब दुष्ट आत्माओं को निकालते हैं तो परमेश्वर के दास लोग आ, एक के बाद एक हावी होने की कोशिश करते हैं। जब एक दुष्ट आत्मा को आदेश दे रहा तो दूसरा बीच में घुस के वो आदेश देने लगता है और कई प्रकार का कंफ्यूजन पैदा हो जाता है। एक व्यक्ति वहाँ पर सेवकाई करें, बाकी लोग प्रार्थना में समर्थन करें। वहाँ पर किसी प्रकार का गड़बड़ी, अहंकार, अभिमान की बातें ना हो, क्योंकि इस प्रकार से करने से मसीह की आत्मा को हम शोकित करते हैं और परमेश्वर का कार्य वहाँ नहीं होता है। मनुष्य का कार्य, दिखावटी का कार्य, अहंकार का कार्य केवल वहाँ पर होता है। हमें अधीनता के साथ परमेश्वर की बुद्धि के साथ चलना चाहिए। प्रेरित 19 का 19 में हम देखते हैं कि कई जब विश्वासी लोगों ने विश्वास किया तो जादू टोनों, टोने के सामान और पुस्तकों को उन्होंने जला दिया। तो ताबीज, जादू टोने के सामान इत्यादि हमारे शरीर से, हमारे घरों से दूर करें, नहीं तो ये बातें शैतानिक का शैतानिक पीड़ा, शैतानिक आक्रमण के लिए एक गढ़ बन जाते हैं। यदि आपके घर में किसी व्यक्ति का कुछ सामान है तो उस व्यक्ति का कुछ अधिकार आपके घर पर बन जाता है, क्योंकि उसका सामान आपके घर में आपने रख लिया है। सो उसी प्रकार से शैतान का सामान आपके घर में है किसी प्रकार का, तो शैतान का हक हो जाता है आपके जीवन के कुछ क्षेत्र पे, और वो केवल हक को ही नहीं देखता, वो चोर है और डाकू है और चोरी करने के लिए आता है उस, इसलिए उसे किसी प्रकार का अवसर नहीं दे। शैतानिक बातों को, जादू टोने के बातों को, सारे ताबीजों को अपने घर से, अपने परिवार से आप दूर कर दें।
फिर जिस प्रकार हमने पहले देखा, आवश्यक है कि जो दुष्ट आत्माओं से छुटकारा प्राप्त करता है वो अंगीकार, मन फिराव, विश्वास और पवित्र आत्मा के भरे जाने में अगुवाई उसकी की जाए, ताकि दुष्ट आत्मा वापस उसके जीवन में ना लौटे। पहला यूहन्ना पांच का अठारह में लिखा गया है, हम जानते कि जो कोई परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है वो पाप नहीं करता, जो परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है उसे परमेश्वर बचाए रखता है और दुष्ट उसे नहीं छूने पाएगा। दुष्ट उसे नहीं छूने पाएगा। दुष्ट आत्माएं आपको नहीं छू पाएंगी यदि आप प्रभु में बने रहते हैं और उसके प्रेम में, उसके आत्मा में आप सुरक्षित हैं। डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, बलवंत होना है, सामर्थ्यपूर्ण होना है। परमेश्वर ने आपको अधिकार दिया। विश्वास करने वालों में ये चिन्ह होंगे कि वे मेरे नाम से दुष्ट आत्माओं को निकालेंगे। परमेश्वर आपको आशीष दे।